तो आपने four stroke gasoline engine, petrol वाले engine, two stroke petrol engine, वो दोनों आपने समझ लिए। अब एक चीज़ रह गई है, वो है डीजल इंजन। डीजल इंजन की बड़ी बात यह है, क्योंकि डीजल है ना, अगर आप पीछे जाएं दो तीन मॉड्यूल, जब हमने आ, उसकी इसकी डिस्टिलेशन कॉलम देखी थी, तो जो पेट्रोल है वो ऊपर आता, पेट्रोल हल्का होता है, पेट्रोल ऊपर आता था, डीजल जो है वो हैवी होता है। हैवी का मतलब क्या हुआ? हैवी का मतलब उसमें कार्बन ज़्यादा होते हैं, कार्बन ज़्यादा होते हैं, इसका मतलब उसमें एनर्जी ज़्यादा होती है। तो डीजल में एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है पेट्रोल के निस्बत। इस वजह से जितने बड़े बड़े ट्रक हैं ना, वो डीजल से चलते हैं, क्योंकि उनको एनर्जी ज़्यादा चाहिए होती है, पावर ज़्यादा चाहिए होता है, तो वो उसकी वजह से ये डीजल इस्तेमाल करते हैं। लेकिन चूंकि कार्बन उसमें ज़्यादा होता है, इसका मतलब पोल्यूशन भी उनका ज़्यादा होता है। तो ये एक कॉम्प्रोमाइज़ है। कुछ ये यूरोप में एक नई चीज़ ईजाद हुई जिसको यूरो डीजल कहते हैं, वो उन्होंने ऐसा मॉडिफाई किया फार्मूला कि उस पर उसकी एनर्जी पे इफेक्ट इतना नहीं पड़ा, थोड़ी सी कम हुई है, लेकिन उसकी एमिशन प्रॉपर्टीज़ जो है काफ़ी बेहतर हो गई हैं। तो वो यूरो डीजल है, वो सिर्फ यूरोप यूरोप में इस्तेमाल होता है। हमारे पास वही पुराना डीजल है जिससे अब तो शायद थोड़ा सा महंगा है पेट्रोल से डीजल, लेकिन उससे पावर ज़्यादा मिलती है और लेकिन एग्जॉस्ट भी बहुत ख़राब होता है। तो उसको समझ लीजिए, सबसे बड़ा उसकी जो जो इस्तेमाल करते हैं ना डीजल इंजन को, वो ये ट्रक हैं जो बड़े मशहूर आलम ट्रक हैं, जितने कितने खूबसूरती से लोगों ने अपने बनाए हुए हैं। तो मैं डीजल इंजन भी समझाऊंगा, फिर कुछ और भी ऐसी हीट इंजन्स हैं, हीट मशीन्स हैं, वो आखिर में जाके इस सेक्शन के अंदर उन सबको भी कवर कर लेंगे। तो डीजल इंजन देखें आप, ये मैंने नीचे दे, देखा ना कि ये थर्टी परसेंट तक के गैसोलीन इंजन जो है वो बीस फीसद तक के, डीजल इंजन है वो तीस फीसद तक के चल जाता है। तो ये एक बड़ी बात है। तो ये अट्ठारह सौ बानवे में एक डीजल इंजन उन्होंने चलाया था जिसकी पिछहत्तर फीसद एफिशिएंसी, पिछहत्तर फीसद एफिशिएंसी, इट्स रिमार्केबल। लेकिन आप उसकी सिंप्लिसिटी देखें ना, तो उसकी वजह से वो इतनी ज़्यादा एफिशिएंसी हो जाती है। अगर रियल इंजन लें तो यकीनन वो फिर वो तीस फीसद तक के जाके रुक जाती है। यहाँ पे डीजल इंजन में स्पार्क प्लग वगैरह कुछ नहीं होता। डीजल इंजन में इतना सारा कार्बन होता है कि जैसे ही उसको प्रेशर करेंगे ना, तो वो उसको सिर्फ एक स्पार्क नहीं चाहिए होता है, एक ग्लो फिलामेंट होता है। इसका मतलब थोड़ा सा उसको ज़रा सा गर्म करें, वो एकदम से एक्सप्लोड हो जाता है, एकदम से वो जल जाता है। तो उसमें स्पार्क प्लग की ज़रूरत नहीं होती, उस वजह से और भी थोड़ी सी आसानी हो जाती है। सिर्फ प्रेशराइज प्रेशर ज़्यादा ज़्यादा होता है डीजल इंजन के अंदर।
आपने फोर स्ट्रोक में देखा था साइड से आ रहे थे, यहाँ पे ऊपर से आ रहे हैं। ये सिर्फ इंजन डिज़ाइन का है, कोई इतना क्रिटिकल चीज़ नहीं है। तो फ्यूल अंदर आया और फिर कंप्रेस हुआ। कंप्रेस होने की वजह से वो जो ग्लो प्लग नज़र आ रहा है ना, उससे सिर्फ इसको गर्म करने वाली बात है और कुछ नहीं है। उसको आपने थोड़ा सा गर्म किया डीजल को, वो फिर एकदम से वो वो हो जाता है। ये मिक्सचर है डीजल और एयर का। एयर की अभी भी ज़रूरत ज़रूर होगी ना जलाने के लिए, तो किसी चीज़ को भी जलाने के लिए हवा की ज़रूरत है। तो हवा को मिला के उसको कंप्रेस करें तकरीबन पंद्रह fifteen atmosphere pressure, fifteen atmosphere pressure, फिर ये सेल्फ इग्नाइट हो जाता है। और फिर उसके बाद वो वही बाकी सारा जो फ़लसफ़ा है ना चार स्ट्रोक वाला, वो इस पर भी लागत होता है, पूरे उसी तरीके से चलता है। लेकिन बस ये कि वो कोई इग्निशन की ज़रूरत नहीं होती, वो ख़ुद ब खुद सेल्फ सेल्फ इग्नाइट करता है। कुछ एडवांटेजेस मैंने आपको पहले ही बता दिए, क्योंकि कार्बन इसमें ज़्यादा है तो इसकी वजह से इसमें से एनर्जी काफ़ी ज़्यादा आती है और एफिशिएंसी भी काफ़ी होती है, थर्टी परसेंट तक के। एग्जॉस्ट जो है वो उसमें लिखा है लो कार्बन मोनोऑक्साइड, लेकिन ओवरऑल कार्बन डाइऑक्साइड इसमें बहुत ज़्यादा होती है। काफ़ी हाई टेम्परेचर पे बर्न होता है तो इस वजह से उसकी एफिशिएंसी काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। लेकिन चूँकि इतना एक्सप्लोड होता है ना, सेल्फ इग्निशन होता है, इसका मतलब उसमें नॉइज़ भी ज़्यादा होती है। तो आप अगर ट्रक देखेंगे ना, ट्रक चलेगा तो ट्रक में से कितनी ज़बरदस्त आवाज़ आती है आपकी गाड़ी के हिसाब से। तो उसकी वजह यही है कि वो इतने सारा कार्बन वाला फ्यूल इस्तेमाल हो रहा है, तो इसकी वजह से उसकी नॉइज़ बहुत ज़्यादा हो जाती है। ये इंजन भी थोड़ा सा महंगा होता है, ट्रक यकीनन हमारी गाड़ियों के हिसाब से ज़्यादा महंगे आते हैं। और फिर ये कि अगर ज़्यादा सर्दी पड़ गई तो ज़रा मुश्किल हो जाती है, फिर उसके लिए एक एक्स्ट्रा कॉइल लगानी पड़ती है जो शुरू में थोड़ा सा उसको गर्म करे। गर्म करने का हमारे पास शायद इतना ज़्यादा हो, शायद नॉर्दर्न एरियाज़ में कुछ ऐसा प्रॉब्लम हो, लेकिन अलास्का वगैरह में जहाँ पे ट्रक इस्तेमाल होते हैं और बहुत सर्दी पड़ती है, तो पहले उसको कोई दस मिनट इंजन गर्म करना पड़ता है। वो इलेक्ट्रिक कॉइल लगी होती है, उसकी वजह से सारा डीजल भी गर्म होता है, सब चीज़ गर्म होती है, फिर वो इंजन चलता है वो। आ, और चूँकि टेम्परेचर ज़्यादा है इन बर्निंग का यहाँ पे, तो इसकी वजह से जितनी भी नाइट्रोजन हवा के साथ आएगी वो ज़्यादा ऑक्सीडाइज हो जाएगी। तो नाइट्रो नाइट्रोजन ऑक्साइड जो बाहर से निकलती है ना टेल पाइप से, उनकी कॉन्सेंट्रेशन डीजल में थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है। ये एक गैस टरबाइन जो हमारे जितने भी जेट इंजन वगैरह होते हैं ना, वो सब ये इस्तेमाल करते हैं। यही वही प्रिंसिपल है कि अगर किसी लिक्विड को आप अगर बर्न करेंगे, वो गैस में तब्दील होगा, तो उसका वॉल्यूम एक हज़ार मरतबा ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो ये वही चीज़ें होती हैं जो टरबाइन के अंदर जो इसमें रोटर है, वो गैस आई जो डीजल जेट फ्यूल होता है, जेट फ्यूल जो होता है वो केरोसिन ऑयल होता है। केरोसिन ऑयल लाया, उसको आपने जैसे ही जलाया तो वो एकदम से उसका एक्सपेंशन हुई। एक्सपेंशन होने की वजह से वो जो निकलती है हॉट एयर, वो उसको इसके रोटेटर को, इम्पेलर को हिट करती है और इम्पेलर उसका चलना शुरू हो जाता है। और फिर वो आ, बाकी तो आपको पता ही है जेट इंजन कैसे चलता है। लेकिन अंदर सारा जो मेन मैकेनिज्म है ना वो यही है।
कि गैस को जलाना, उसको एक्सपेंड करना और एक्सपेंशन जो उससे जो पावर क्रिएट होता है उससे इसका इम्पेलर चलाना और सारा फिर आपका इंजन जो है वो आपको वो जो लिफ्ट और ड्रैग वाला जो केस है वो सारा इसके बाद वो खुद ब खुद चलता रहता है। एक जो मज़े की बात यह है वो ये है जो आजकल ज़्यादातर जितने भी कोल बर्निंग पावर प्लांट हैं, ये मैंने आपको बात पहले भी समझाई थी, एक बार मैं और समझा दूंगा। इसको को जनरेशन प्लांट कहते हैं। इसका मतलब ये कि आपने जैसे मैंने बताया ना, फ्यूल बर्निंग पावर प्लांट में कोल है या गैस है, उनकी एफिशिएंसी तकरीबन पैंतालीस फ़ीसद होती है। अब ये इस, इसका आप वो रखें एक सिस्टम कि जो आपका मोटर है, जो आपकी गाड़ी है, उसकी एफिशिएंसी बीस फ़ीसद, डीजल ट्रक है उसकी एफिशिएंसी तीस फ़ीसद, जो पावर प्लांट है उनकी efficiency efficiency coal burning power plant पैंतालीस फ़ीसद तक की जाती है, पैंतालीस फ़ीसद। हाँ, बाकी क्या हुआ, बाकी जो पचपन फ़ीसद एनर्जी वो वेस्ट हो गई, उसका क्या करें? तो अब इन्होंने सोचा है कि बजाय इसके उसको भी ऐसी वेस्ट कर दें, उसको लेके थोड़ी सी उसकी हीट जो है वो इस्तेमाल कर ली जाए। वो ज़्यादा नहीं कर सकते क्योंकि वो जो एनर्जी जो वेस्ट हुई हुई होती है वो इतनी, उसको कहते हैं एंट्रोपी, इतनी ज़्यादा होती है उसमें, यानी वो उससे ज़्यादा काम नहीं हो सकता, वो बिल्कुल ही बिल्कुल बिखरी हुई एनर्जी होती है। लेकिन उससे ये कि थोड़ा सा पानी गर्म कर लिया, है ना, चाय तो बनी जाती है उससे। तो वो यही है कि ये आप राइट से चलें तो ये टरबाइन है बीच में ना, इसकी जो जितना भी एग्जॉस्ट है उसको फिर वो जो पाइप काले वाले लगे हुए हैं वो उसका जो इन गर्मी जो है उसकी जो हीट है वो एब्जॉर्ब करके फिर उसको आप गर्म पानी है उसका आप जो भी करना चाहें काम कर लें। वो इतना गर्म नहीं होता, लेकिन बहरहाल इतना गर्म होता है कि घर को गर्म कर दे, या जैसे मैंने आपसे कहा चाय बना लें उसकी, उस पानी की तो नहीं, लेकिन उससे हीट लेके उसकी आप चाय बना सकते हैं। इसका इसीलिए इसे कहते हैं को जनरेशन प्लांट। इनकी एफिशिएंसी थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है, चालीस पैंतालीस से बढ़ के शायद पचास तक के पहुंच जाए। ज़बरदस्त बात होगी ना, पचासवीं तक तो पहुंच गए एक दिन में हम लोग, पचास फीसद, बीस से चले थे पचास तक पहुंच गए। तो अब इस कोर्स के एंड तक के क्या होगा ये सोच लें ज़रा। तो पचास फीसद इनकी जो हो जाती है। अब एक आखिरी चीज़ जो मैं आपको समझाऊंगा, ये बड़ी मज़ेदार बात है, एयर कंडीशनर या रेफ्रिजरेटर एक ही चीज़ है ना, उसका वो भी हीट इंजन है, वो भी एनर्जी लेके काम करते हैं। काम करने का मकसद ये होता है या तो गैस को एक्सपेंड करें या गैस को कंप्रेस करें। दो चीज़ें होती हैं बहुत इंपॉर्टेंट एयर कंडीशनर के अंदर, एक होता है कंप्रेशर कंप्रेसर और जिसकी आवाज़ आपको हमेशा आती रहती है अगर आप एयर कंडीशनर चलाएं, और एक होता है एक्सपेंशन वॉल्व जिससे आप गैस को ऐड कर वो करते हैं, एक्सपेंड करते हैं। तो बहुत ही आसान सा फ़लसफ़ा है इसका काम करने का। एक वो वॉल्व होता है जो चेंज करता रहता है हर चीज़ों को। तो आप देखें, अब एक आपने लिक्विड लिया, लिक्विड लेके आप उसको कंप्रेस किया, तो लिक्विड जब किसी चीज़ को भी कंप्रेस करेंगे ना तो वो गर्म हो जाएगी।
कंप्रेशन, कंप्रेसर ने उसको गर्म किया, वो लिक्विड घर के अंदर गया, क्योंकि वो गर्म था। अब उसको ऐसे वो ग्रिल होती है जिसके अंदर हवा, वो फ़ैन लगा होता है, वो ग्रिल में से वो गर्म लिक्विड जाता है, तो वो जब फ़ैन उसको देते हैं तो वो सारी जो गर्मी होती है उस लिक्विड की वो गर्म घर, घर के अंदर आ जाती है। तो इसका मतलब ये हीटिंग के लिए वो काम चलना शुरू कर दिया। ये हीटिंग की साइकिल बता रहा हूँ, ठीक है ना। और, और फिर वो चीज़ें फिर वो वापस आ जाती हैं, बाहर आके फिर उसको ठंडा करना पड़ता है जितनी भी चीज़ें रूम टेम्परेचर तक के लाने के लिए, और फिर वो दोबारा ये साइकिल इस्तेमाल होता है। स्प्लिट एयर कंडीशनर की अब आपको बात बताऊँ। स्प्लिट स्प्लिट एयर कंडीशनर में क्या होता है कि गैस होती है, गैस को कंप्रेस करें वो लिक्विड हो जाती है, ठीक है। कोई भी गैस को अगर कंप्रेस करें वो तो लिक्विड हो गई, और वो लिक्विड को आप घर के अंदर ले गए, घर के अंदर आपका एक एक्सपेंशन वॉल्व है, एक्सपेंशन वॉल्व को थोड़ा सा कोई भी मतलब स्प्रे आप लें, स्प्रे अगर करेंगे तो आप अगर उसकी नोज़ल को टच करें तो आपको यकीनन अंदाज़ा होगा कि तो थोड़ी सी ठंडी है। तो जब भी ये लिक्विड से गैस में कन्वर्ट हो रही है ना, कंप्रेशन कम होके, तो टेम्परेचर बिल्कुल कम हो जाता है। तो ये जो कंप्रेस्ड लिक्विड यहाँ से गया, कंप्रेस गैस जो गई थी, जो लिक्विड बन गई थी, वो जब अंदर गई घर में तो कंप्रे वो एक एक्सपेंशन वॉल्व है, एक्सपेंशन वॉल्व से वो एक्सपेंड हुई वो गैस, उसकी वजह से वो बिल्कुल सारी जो चीज़ें थी वो ठंडी हो गई। वहाँ पे भी एक फ़ैन लगा होता है, वो फ़ैन से जितनी आपकी जो जो ठंडी ठंडी हवा है जो उसके अंदर आपके एयर कंडीशनर के ज़रिए अंदर आ गई वो। अब वो लिक्विड का क्या हुआ, वो जो कंप्रेस हुआ था वो बिल्कुल वो फिर दोबारा से गैस बन गया, वो बाहर आके उसने अपनी जितनी एनर्जी थी वो बाहर दी, अंदर से गर्म होके आया ना, लिक्विड था वो गैस हुआ, इसका मतलब गर्म हो गया, तो वो बाहर आके उसने जितना जो स्प्लिट कूलर बाहर के जो साइड में लगा होता है, जितनी भी चीज़ें उसको जितनी भी गर्म अंदर से जो गर्मी निकाल के लाता है वो बाहर को दे के फिर से कंप्रेसर में घुस जाता है, फिर उसको कंप्रेस करें, फिर अंदर ले आके फिर उसे एक्सपेंड करें, फिर उसको बाहर ले आके फिर कूल करें, तो ये सिलसिला चलता रहता है। इसी वजह से अगर बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ जाए ना बाहर तो फिर एयर कंडीशनिंग करना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि टेम्परेचर वो चेंज नहीं हो पाता, वो गर्मी जो उसको देनी होती है बाहर जाके वो उतनी दे नहीं पाता, तो कंप्रेसर को बहुत ज़्यादा टाइम लगता है उसको फिर कंडेंस करने के लिए, तो वो फिर एफिशिएंसी बहुत कम हो जाती है ज़्यादा गर्मी होने की वजह से। तो दरमियानी सब में तो चल जाता है, जब ज़्यादा गर्मी हो तो फिर ज़रा छोटे एयर कंडीशनर में थोड़ी सी परेशानी होती है। तो ये ये जो एयर कंडीशनर का प्रिंसिपल है ये भी वही प्रिंसिपल है। हर एक सारी चीज़ें जितने मैंने आपको समझाई, मैंने अभी तक न्यूक्लियर पावर प्लांट तो नहीं बताया, वो आगे जाके सेक्शन में आया था, thermal power plant, hydro electric power plant, वो भी पूरे पूरे समझाएंगे आगे जाके और। लेकिन ये सब चीज़ों का बुनियादी वही काम है, प्रिंसिपल। इधर से एनर्जी ली, उसको कन्वर्ट कर दिया किसी और किस्म की एनर्जी के अंदर, है ना, और उसमें कुछ को कन्वर्ट हो जाती हैं, बाकी जो है वो ज़ाया हो जाती हैं। जितने ज़्यादा स्टेप होंगे, जैसे एक एक कन्वर्जन मैंने आपको बताया था पांच स्टेप थे, उसमें जो है एफिशिएंसी घट के थोड़ी सी रह जाती है। तो लेकिन थोड़ी सी रह जाने के बावजूद भी जितने पावर प्लांट हैं उनकी चालीस पैंतालीस फीसद तो एफिशिएंसी में चलते ही रहते हैं वो लोग।
थोड़े से अगर आगे को जनरेशन कर लें तो शायद पचास फ़ीसद तक पहुंच जाते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं चलते। वो पचास फ़ीसद एनर्जी, ये थर्मोडायनामिक्स के असूल है, हमारी गलती नहीं है, वो ज़ाया ज़रूर होगी।